श्रि लंका से जुड़ी कुछ मज़िदार जानकारिया हरी भरी वादिया खुबसुरत समुद्धी तर्ट और अपनी अपने आपमे काफी अनोका देश है आईए आज आपको श्रीलंका से जुड़ी कुछ मज़ेदार जानकारिया देते हैं जिनके बारे में शायद आपने पहले कभी नहीं सुना होगा पुराने समय में श्रीलंका की पहली राजदानी अनुरादा पुरा थी और उस समय वो अनुरादा पुरा सामरज्य के नाम से जानी जाती थी अनुराधापूरा सामरज्य के काल में ही बुद्धा के कुछ आउशेच भारत से अनुराधापूरा आये थे और तब इसे वहाँ के लोग बुद्धा के अनुयाई बनने लगे दश्षिन भारतिय राजा द्वारा हनुराधापुरा सामराज्य पर हमला करने के बाद श्रीलंका की राजदानी पोलो रानुआ बना दी गई करीब देड़ सालों बाद पोलो ना रुआ भी पाच सामराजों के पाच दिपों के तुकडों में बदल गया और इसके करीब पाच शतवियों के बाद पूर्टुगालियों ने कोलंबो में अपना वैपार बढ़ाना शुरू कर दिया फिर केंडी को श्रीलंका की नई राजदानी बना दिया गया श्रीलंका के लोगों को पूर्टुगालियों का यहाँ वैपार करना रास नहीं आया और उन्होंने डच लोगों के साथ इस शर्थ पर संदी की कि अगर वो उन्हें पूर्टुगालियों से चुटकारा दिला देगे तो वो यहाँ अपना एकादिकार जमा सकते है सन सोला सो के मद्दे में डच लोगों ने केंडी को छोड़कर पूरे दिप पर राज किया लेकिन इसके करीब देड़ सो साल बाद ब्रिटिशों ने इस दिप पर धीरे धीरे शाशन स्तापित करना शुरू किया और आखिरकार 1815 में केंडी पर अपना एकादिकार जमा लि अंग्रेजों से मुक्त होने के बाद यहां कई सीहाली सरकार बनी लेकिन यहां तमील लोगों को नागरिकता नहीं दी गई जिसके चलते सीहाली और तमील लोगों के बीच काफी विग्रोह हुआ और ऐसे में श्रीलंका में 1983 से 2009 तक गुरुह युद्ध चलता रहा 1972 तक श्रीलंका का नाम सीलोन था श्रीलंका को भारतिय महासागर का मोती के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि श्रीलंका का आकार आसु की बूंद जैसा है श्रीलंका पच्ची में हिंद महासागर और पूर्व में बंगल की खाड़ी से घिरा हुआ एक वीप है श्रीलंका क का ऑपिशियल नाम डेमोक्रिटिक सोशिलिस्ट रिपब्लिक औप श्री लंका है श्री लंका की दो आधिकारिक भाषा है सीहाल और तमिल श्री लंका से सबसे ज़्यादा निरियात सीलों चाय का होता है श्री लंका में सिर्फ एक ही इंटरनेशनल एरपोर्ट है जो कोलंबो में बना है अकेले श्री लंका में करीब 20,000 हाती है वर्तमान में बुद्ध के दातका आउशेश केंडी के एक मंदीर में मोजुद है 2004 में आई सुनामी से सबसे ज़्यादा श्री लंका ही प्रवावित हुआ था इस सुनामी में करीब 35-40,000 लोगों की मोद की कबरे सामने आई थी रामयन के अनुसार रावन ने माता सिता का अपरन किया था और वो श्री लंका का ही था श्री लंका के नारियल का आकर काफी बढ़ा होता है तो दोस्तों आज की वीडियो में पस इतना ही आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेट्स करके जरूर बताए और साथी कुछ ऐसे ही वीडियो पाने के लिए टॉप 10 लिश्ट इन हिंदी को सब्सक्राइब जरूर करे तो चले मिलते हैं अगले वीडियो में